नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel info academy पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के लिए ऑफलाइन Application Form को किस प्रकार से भरेंगे वह सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। इससे पिछली वीडियो में आपने देखा था command hospital eastern command Kolkata के द्वारा एएमसी यूनिट्स के लिए विभिन्न ट्रेड्स के लिए डिफेंस सिविलियन स्टाफ के लिए ऑफलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट की गई थी। और जिन पदों के लिए एप्लीकेशन इनवाइट की गई थी उनमें से बार्बर के 9 पदों के लिए, चौकीदार के 12, एलडीसी के लिए 3, सफाई वाली के लिए 35 पदों के लिए, हेल्थ इंस्पेक्टर के लिए 18 पदों के लिए, कुक के लिए 3 और टीममेट की 8 वैकेंसीज थी, वार्ड सहायिका की 53 वैकेंसी थी और वॉशरमैन के 17 वैकेंसीज के लिए ऑफलाइन Application Form इनवाइट किए गए थे। और यदि आप इन सभी पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं तो आप इन सभी पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको ऑफलाइन Application Form भरना होगा। ऑफलाइन Application Form को आपने किस प्रकार से भरना है वो सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। आपकी वीडियो स्क्रीन के ऊपर एक Application Form का फॉर्मेट आपको दिखाई पड़ रहा होगा, एनेक्सर ए। इसको किस प्रकार से भरकर आप इस भर्ती के लिए लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले जो लाइन है उसमें application for the post of, इस पोस्ट में आप, अ, बार्बर के लिए, वार्ड सहायिका के लिए, सफाई वाली के लिए, एलडीसी के लिए, जिस भी पद के लिए आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं उस पद का नाम आप यहाँ लिखेंगे पहली लाइन में। और यदि आप सभी पदों के लिए एलिजिबल हैं तो सभी पदों के लिए आपको अलग-अलग आवेदन फार्म, दस्तावेज लगाकर, फोटोग्राफ लगाकर और पोस्टल ऑर्डर 100 रुपये का लगाना है आपने सभी Application Form के साथ अलग-अलग। अलग-अलग पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहेंगे तो अलग-अलग पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फ़ीस भी अलग-अलग आपको पे करनी होगी। पॉइंट नंबर अगला है उसमें रेफरेंस न्यूज़पेपर में आप लिखेंगे Employment News और एडवर्टाइजमेंट नंबर में एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, वहाँ से देखकर आप एडवर्टाइजमेंट का नंबर आप फिल कर देंगे। डेट में आप लिखेंगे 30 अप्रैल से लेकर 6 मई 2022 के Employment News में पब्लिश हुई है तो उसी की डेट आप यहाँ मेंशन करेंगे। और एक फ़ोटो का बॉक्स बना है, इस बॉक्स के ऊपर आपने एक फ़ोटो पेस्ट कर देनी है, उसको सेल्फ अटैचड जरूर करें। उसके बाद to the commandant command hospital EC Alipore Kolkata seven triple zero two seven, इस पते के ऊपर ही आपने अपना Application Form केवल और केवल स्पीड पोस्ट या Registered Post के माध्यम से भेजना होगा। आगे पॉइंट नंबर 1 के ऊपर जो इन्फॉर्मेशन पूछी गई है कैंडिडेट की full name in block letters, Hindi और अंग्रेजी में आपने, अ, अपना नाम लिखना है। अंग्रेजी में आप कैपिटल लेटर्स में अपना नाम लिखेंगे और वही नाम लिखेंगे जो आपके 10वीं कक्षा के प्रमाण पत्र में दिया गया है। पॉइंट नंबर 2 के ऊपर कैंडिडेट अपने पिता या पति का नाम लिखेगा ब्लॉक लेटर्स में, यानी कि कैपिटल लेटर्स में। पॉइंट नंबर 3 के ऊपर मदर का नाम लिखेगा ब्लॉक लेटर्स में, कैपिटल लेटर्स में। और पॉइंट नंबर 4 के ऊपर डेट ऑफ बर्थ मेंशन करनी है। डेट ऑफ बर्थ आप वही मेंशन करेंगे जो आपके 10वीं कक्षा के प्रमाण पत्र में दी गई है। पॉइंट नंबर 5 के ऊपर age as on last date, इस भर्ती की Last Date यानी कि 14 जून 2022 को आप कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन के हैं, वो विवरण आपने पॉइंट नंबर पाँच के ऊपर देना है। पॉइंट नंबर छः के ऊपर आपने tick the correct correct option के ऊपर आपने टिक करना है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल से हैं, ओबीसी, एससी, एसटी या एक्स सर्विसमैन या ईडब्ल्यूएस से, तो वो और उस कैटेगरी का आपको अपना प्रमाण पत्र भी लगवाना होगा। पॉइंट नंबर सात के ए और बी के ऊपर आपने नेशनलिटी में इंडियन लिखना है और रिलीजन में आप हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी आपका धर्म है वो आप मेंशन करेंगे। पॉइंट नंबर आठ के ए और आठ के बी में कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस आपने लिखना है। दोनों एड्रेस में आप अपना विलेज का नाम और हाउस का नाम लिखेंगे, पोस्ट ऑफिस का नाम लिखेंगे, तहसील का नाम, पुलिस स्टेशन का नाम और डिस्ट्रिक्ट का नाम, स्टेट का नाम, पिन कोड और मोबाइल नंबर अवश्य लिखेंगे। पॉइंट नंबर आठ के सी के ऊपर आपने ईमेल आईडी अपना लिखना है, आपकी ईमेल आईडी आप जरूर लिखें। पॉइंट नंबर नौ के ऊपर आपने एकेडमिक और टेक्निकल प्रोफेशनल Qualification का विवरण देना है, जैसे दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, आईटीआई या आपका कोई डिप्लोमा है, उस सभी का विवरण आपने देना है। और वो जो Qualification आपने किस वर्ष में आपने पास किया और कौन सी यूनिवर्सिटी से की है, आपकी परसेंटेज क्या है और डिवीज़न क्या है, ये सारा विवरण आप देंगे। जितने भी आप यहाँ Qualification का विवरण देंगे उन सभी के दस्तावेज आपने इस Application Form के साथ अवश्य लगाने होंगे सपोर्ट में। पॉइंट नंबर दस के ऊपर यदि आपका एक्सपीरियंस है संबंधित पोस्ट से, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का यदि आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो वो आप एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट आपने ज़रूर अटैच करना है और विवरण भी देना है। यदि आप पहले से गवर्नमेंट सेवा में, पॉइंट नंबर ग्यारह के ऊपर, यदि आप पहले से गवर्नमेंट सेवा में और इन सभी पदों के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने यस लिखते हुए अपनी पोस्ट का नाम, किस पोस्ट पर आप पहले से काम कर रहे हैं, किस पे स्केल में काम कर रहे हैं और आपकी डेट ऑफ अपॉइंटमेंट क्या है, वो सारा विवरण आप पॉइंट नंबर ग्यारह पर देंगे। इसके बाद डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन के ये तीन पॉइंट हैं, इन तीनों पॉइंट को आप एक बार अच्छे से पढ़ लें, उसके नीचे आप सिग्नेचर और नाम जरूर लिखें। आपने अटैच क्या करना है इस Application Form के साथ वो जरूर देखें। तीन फोटोग्राफ आपने अटैच करनी है, एक Application Form के ऊपर पेस्ट करनी है, दो एडिशनल में आपने स्टेपलर करके भेजनी है। पोस्टल ऑर्डर आपने जो कि सौ रुपये का आपने बनवाना है, सौ रुपये का जो पोस्टल ऑर्डर है वो आपने क्या किसकी फेवर में बनाना है, Commandant command hospital EC Kolkata की फेवर में आपने जो डिमांड ड्राफ्ट है या पोस्टल ऑर्डर आपने सौ रुपये का बनवाना है। पॉइंट नंबर तीन के ऊपर अटेस्टेड कॉपी ऑफ सर्टिफिकेट, कितनी सीट्स आप अटेस्टेड कॉपी सर्टिफिकेट्स की लगा रहे हैं वो गिनती करके आप यहाँ दो तीन चार पाँच जो भी आया आपकी वो लिख सकते हैं। इसके नीचे एक बॉक्स बना है, इस बॉक्स में अंगूठे का निशान लगाना है। जो मेल कैंडिडेट हैं उन्हें लेफ्ट थंब इंप्रेशन लगाना है और जो फीमेल कैंडिडेट हैं उन्हें राइट थंब इंप्रेशन यानी कि बाएं हाथ के अंगूठे का और दाएं हाथ के अंगूठे का मेल और फीमेल आप लगाएंगे। उसके नीचे सिग्नेचर आपने लिखना है। सिग्नेचर के नीचे आपने नाम अवश्य लिखें, पूर्ण नाम जरूर लिखें। ई डब्ल्यू एस के जो कैंडिडेट हैं उन्हें जो एक इस प्रकार का एक फॉर्मेट है जो कि अपेंडिक्स बी पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा आपकी वीडियो स्क्रीन पर, इस प्रकार का एक आपका ई डब्ल्यू एस यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का एक सर्टिफिकेट आपका बना हुआ होगा। इस फॉर्मेट पर बना हुआ होगा तो आपका Application Form आपका एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। और जो आपने एडवर्टाइजमेंट नंबर लिखना है, एडवर्टाइजमेंट नंबर में आप ये बोल्ड लेटर्स में जो आपको दिखाई पड़ रहा होगा D A V P, D A V P दस छः सौ पाँच by eleven by zero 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 एक by double two two three, इसको आप एडवर्टाइजमेंट के नंबर के रूप में आप इस Application Form में लिख सकते हैं। और जो आपने Application Form जो है आपने भेजना किस पते पर है वो एक बार अवश्य आप नोट कर लें। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको एड्रेस मिल जाएगा, एक बार फिर भी आप नोट कर लें, जो कि आपको आपकी वीडियो स्क्रीन पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा। इस एड्रेस के ऊपर आपने अपना जो Application Form है वो स्पीड पोस्ट या Registered Post के माध्यम से भेजना होगा। The Commandant, Command Hospital, EC, Alipore, Kolkata seven triple zero two seven, इस पते के ऊपर आपने अपना Application Form स्पीड पोस्ट या Registered Post के माध्यम से भेज देना है। इस प्रकार के नए नए जॉब नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।